माखी रसोई में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे महरास्टियन गीज दस में सबसे पहले हम गैस में एक बरतन रखेंगे और उसमें डालेंगे एक ग्लास दीज आधा चम्मच हम डालेंगे सौट का पाउडर थोड़ा सा डालेंगे हम चायफल का पाउडर थोड़ा सा डालेंगे हम इलाइची पाउडर और थोड़ा डालेंगे केसर का पाने जो मैंने पहले से भिगा के रखा है एक चम्मच हम डालेंगे ड्राइफ्रूट का पावडर इसमें काजू, बदाम, पिस्ता इस सभी चीज़े मैंने साथ में पीश के पावडर बना दिया है अब हम इस दूद को अच्छी से गरम कर लेंगे केसर की वज़े से इसका कलर बहुत सुन्दर हो गया है दूद हमारा अच्छी से गरम हो गया है, अब मैं गैस को बंद कर देती हूँ अब हम दूद में गुड मिलाएंगे, यहाँ पर मैंने एक पावड गुड का पावडर लिया है आप चाहें, तो गुड को कद्दू कसकर की भी महीन कर सकते हैं तो अब हम इसे दूद में मिलाएंगे, दूद में जब भी हम गुड मिलाते हैं तो दूद एक तम से गरम नहीं होना चाहिए, नहीं तो दूद भट जाता है तो नौर्मल दूद में हमें इस गुड को मिक्स करना है इस तरह से गुड़ को हमें दूद में मिक्स कर लेना है गुड़ अच्छी से हमारा गुड़ में घुल गया है क्याकि गुड़ का पाउडर था तो इसमें जादा हमें घोलने में मेहनत नहीं लगी अब हम एक पराद लेंगे और उसमें डालेंगे एक कटारी गेहु का आठा आठा कटारी मैंने यहाँ पर जुआरी का आठा लिया है अब इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्माचम घी, एक चम्माचम इसमें डालेंगे सफेद तिल, आटे को अब हम अच्छी से मोबन कर लेंगे इस तरह से अब जो हमने घुर और दूद को मिक्स करके बनाया है उसी से अब हम इसे अच्छा सा दूद तयार कर लेंगे ये रेसिपी बहुत इजी है और हेल्धी भी है तो आप भी जरूर इस रेसिपी को घर पर ट्राई कीजिए बच्चों का नास्ता हो सुबर का या पिर हमें कहीं जाना हो तो हम इसको बनाकर ले जा सकते हैं और बच्छों के भी टिफिन में इसे दे सकते हैं और हवते बहर हम इसको खा सकते हैं इसको क्याकि इसमें दूर्थ भी है तो उससे खराब नहीं होता है तो आप भी चरी उत्राव कीजिए और कैसा लगा कमेंट करके बताईए और अच्छा लगा तो अपने फ्रेंज को भी सियर कीजिए ऐसी ही नई नई रेशिपीच के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे चैनल से इसी तरह से जुड़े रहे दस में बनाने के लिए हमारा डो बिले कुल रेडी है अब हम गैस में एक तबा रखेंगे सबसे तहले हम थोड़ा सा आटा लेंगे और इसकी एक लोई बना लेंगे इस तरह से और फिर हम थोड़ा सा आटा डालके इसको रोटी की तरह इस तरह से बेल देते हैं पहले थोड़ा सा और अब इसमें लगाएंगे हम थोड़ा सा घी बीच में इस तरह और थोड़ा सा डालेंगे इसमें आटा इस तरह और इस तरह से हम इसको बंद कर देंगे और फिर से इसमें थोड़ा सा आटा डालेंगे और अब हम इसको अच्छी तरह से बेल देंगे इस तरह से हम बेल लेंगे नॉर्मल रोटी से थोड़ा सा मोटी रहती है इस तरह अब हम इसको गरम तववे में इस तरह से डाल देंगे आज को हमें सिमी रखना है ज्यादा तेज आज में नहीं बनाना है एक साइड का हमारा पग गया है तो हम इस तरह से इसको पलटेंगे और इस तरह से थोड़ा थोड़ा उपर से हम घी लगा लेंगे इसमें और भी अच्छी से सिख जाएगा घी से अब हम दूसरी साइड भी इसका घी लगाएंगे यहां पर भी हम थोड़ा से इस तरह से अपर से घी लगा देंगे दूसरी साइड भी गयाज को जादा तेज नहीं करना है हमको सिमाज में रखना है देखें ता सुन्दर दिख रहा है और इसके खुजबू भी इलाइची की और जो हमने डाला था इसमें जाएफर्ट उसके भी बहुत अच्छी खुजबू आ रही है इसमें देखें ता सुन्दर दिख रहा है इसी तरह से हम सभी दस्मी को रेड़ी करेंगे देखें सिमाज में फटाफट बन जाते हैं लीजिए हमारी महरास्टियन डिस दस्मी बनकर बिलेकुल रेड़ी है आप इसे गरम दूद के साथ भी खा सकते हैं और इस तरह से मक्खन के साथ भी आप इसे खा सकते हैं और सर्व भी कर सकते हैं थैंक यू